Professor C R Rao को मेरी श्रद्धांजलि, जिनका आज दुखद निधन हो गया। यह उत्कृष्ट उपलब्धि का जीवन था। गणितीय सांख्यिकी में चिरपरिचित विशेषज्ञ Professor C R Rao हाल ही में खबरों में थे क्योंकि उन्हें सांख्यिकी में 2023 का अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार मिला था। ये खबर सुर्खियां बनी क्योंकि इस पुरस्कार को सांख्यिकी में नोबेल पुरस्कार कहा गया था। सांख्यिकी में कोई नोबेल पुरस्कार नहीं है, लेकिन अगर वास्तव में कोई नोबेल पुरस्कार होता तो Calyampudi Radhakrishna Rao को ये बहुत पहले ही मिल गया होता, शायद 1960 में। C R Rao ने सांख्यिकी के क्षेत्र में तब प्रवेश किया जब ये पर्याप्त रूप से गणितीय नहीं था। शास्त्रीय आंकड़े उस समय डेटा एकत्र करने, गिनती और औसत प्राप्त करने और डेटा परिवर्तनशीलता और संघों का अनुमान लगाने के बारे में थे। उदाहरण के लिए, विशाल जनगणना अभ्यास के बारे में सोचें। अधिक जानकारी के लिए इस वीडियो को अंत तक देखें, लाइक करें और शेयर करें, कृपया bell icon दबाएं। Rao गंभीर गणित को मिश्रण में लाने वाले पहले लोगों में से थे। उन्होंने इस तरह के प्रश्न पूछे, सर्वोत्तम सांख्यिकीय अनुमान कब मौजूद होता है? यदि ऐसा होता है तो हम किसी दिए गए अनुमान को सर्वोत्तम बनाने के लिए गणितीय रूप से कैसे प्रयास कर सकते हैं? ऐसी स्थितियों में जहां कोई सर्वोत्तम अनुमान मौजूद नहीं है, उम्मीदवार का कौन सा अनुमान सबसे वांछनीय है? 10 सितंबर 1920 को जन्मे Radhakrishna 10 बच्चों वाले परिवार में आठवें थे। उनका अपार गणितीय कौशल और जुनून एक स्कूली छात्र के रूप में भी स्पष्ट था। Rao ने एमएससी की उपाधि प्राप्त की। Rao उस समय पाठ्यक्रम में शीर्ष पर जाएंगे और स्वर्ण पदक जीतेंगे। Rao की पीएचडी की सूची 1950 और 1960 के दशक के छात्र आईएसआई और भारत द्वारा उत्पादित महानतम सांख्यिकी गणित शिक्षाविदों की सूची हैं। एस आर एस वर्धन, जिन्हें बाद में स्टोकेस्टिक प्रक्रियाओं में अपने काम के लिए प्रतिष्ठित एबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ, एक छात्र थे। वास्तव में सांख्यिकीय अनुमान के प्रतिभाशाली गुरु देबब्रत बसु भी थे।